Hi dear student, welcome again. So finally आपका जो रिजल्ट है CUET ug का jnu के लिए वो आपका यहाँ पर डिक्लेयर हो चुका है। तो अब रिजल्ट आने के बाद जो है आप लोगों के काफ़ी सारे डाउट थे जो कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको क्लियर करने वाला हूँ। बट उससे पहले मैं उन सभी स्टूडेंट से थोड़ा सॉरी बोलना चाहूँगा जिनका अभी तक मैंने रिप्लाई नहीं किया है, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट का जो है यहाँ पे सिलेक्शन हो रहा है। हमारी ऑनलाइन क्लास जितने भी स्टूडेंट लाइक ज्वाइन कर रखे थे उनमें से काफ़ी स्टूडेंट का यहाँ पर सिलेक्शन हो रहा है, उन्होंने मैसेज वगैरह किया होगा, तो मैं अभी सबको रिप्लाई कर दूंगा। मैं अभी बस फ्री हुआ हूँ और जैसे मैं फ्री हुआ मैंने सोचा आपको वीडियो बना के एक बार सारा समझा दिया जाए कि सिलेक्शन के बाद एक्चुअली क्या प्रोसेस होता है, क्या आपको करना होगा। अगर आपको एक लैंग्वेज मिला है तो दूसरी लैंग्वेज में आप कैसे यहाँ पे एडमिशन ले पाएंगे, क्या पूरा सिस्टम रहेगा, उन सब के बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। तो सारी डिटेल देके जाऊंगा, आप लोग वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। एंड एक बार फिर से बहुत बहुत बधाई उन सभी स्टूडेंट को जिनका सिलेक्शन यहाँ पर हो गया है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है, आपका कितना रैंक वगैरह आया है, तो आप मुझे एक बार व्हाट्सएप पे अपना रिजल्ट का स्क्रीनशॉट भेज सकते हैं कि आपका होगा या फिर नहीं होगा, नेक्स्ट लिस्ट जो आएगी उसमें होगा या नहीं होगा, उन सारी बातों पर मैं चर्चा करूंगा, तो आप लोग भेज देना। बट मैं जैसे ही फ्री होता हूँ आप सबको रिप्लाई कर दूंगा। आप लोगों को नंबर मेरे जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां से आप लोग जो है मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं गाइस। ओके, अब देखिए रिजल्ट देखने के लिए मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में कि अगर आपका बीए ऑनर्स लैंग्वेज के लिए आया तो आपको यहाँ से देखना पड़ेगा, और अगर आपका बीएससी एमएससी इंटीग्रेटेड जो कोर्स है उसमें आया तो आपको सेकंड वाले से देखना है, और अगर आपका कोप वाले में हुआ है तो फिर आपको यहाँ पर नीचे वाले से क्लिक करके चेक करना है। तीनों का रिजल्ट अलग अलग है। अगर आपका बीए ऑनर्स में भी हुआ है और आपका कोप में भी हुआ है तो आपको दोनों में से एक में एडमिशन लेना है, ठीक है। आप लैंग्वेज वाले में ले लेना, अच्छा आपको ये होगा क्योंकि तीन साल की पूरी डिग्री आपको यहाँ पर मिलती है। क्लियर। अब हम लोग कट ऑफ के बारे में बात करेंगे। देखिए यहाँ पे आपका कट ऑफ का लिस्ट जो है वो दिया गया है, कितना कट ऑफ यहाँ पर गया है वो हम लोग जो है एक बार थोड़ा सा आपको बता देते हैं। यहाँ पे जो बीएससी वाला है, यहाँ पे कोप वाले कोर्सेज के लिए, यहाँ पे ऑनर्स वाला जो कट ऑफ है वो है। तो हम लोग ऑनर्स वाला जो कट ऑफ है एक्चुअली वो देखते हैं और वो मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। ओके, उससे पहले मैं आपको रिजल्ट, ये खैर कट ऑफ हम देखेंगे, रिजल्ट का सीन एक्चुअली हम लोग देख लेते हैं क्या सीन है। ये देखिए यहाँ से आप लोग समझिएगा, ये जो है एक स्टूडेंट का मैंने यहाँ पर ओपन किया है जिसका कि यहाँ पे जो है सिलेक्शन हुआ है स्पेनिश लैंग्वेज में, ठीक है, स्पेनिश लैंग्वेज में हुआ है। इसका जो रैंक है वो यहाँ पे 30 नंबर रैंक गया है और इसका चॉइस जो है वो फर्स्ट चॉइस था। जैसे आपने तीन डाली होगी, जैसे इसने भी तीन लैंग्वेज दी है। बातों को अच्छे से समझना, मैं श्योर हूं कि ये वीडियो देखने के बाद आपको दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सारी चीजें मैं आपकी क्लियर करके इस वीडियो में जाने वाला हूं। तो यहाँ पे देखिए इसने तीन लैंग्वेज लिया था, ऊपर इसने स्पेनिश लिया था तो इसका स्पेनिश में ही सिलेक्शन हो गया, नीचे वाले में इसको कंसीडर नहीं किया। इसने उससे नीचे जापानीज डाला था, उससे नीचे चाइनीज डाला था, लेकिन इसका यहाँ पे स्पेनिश में ही सिलेक्शन हो गया। स्पेनिश का जो कट ऑफ यहाँ पे इसका 86.52% पे जो है इसका यहाँ पे एडमिशन हो गया। इसमें आपके डेप्रिवेशन पॉइंट भी ऐड है और उसके बाद ही ये आपका यहाँ पर स्कोर जो है वो बन के आया है, समझ गए। तो अब इसको एडमिशन जो है वो इसी लैंग्वेज में यहाँ पर लेना है। अब देखिए समझिए, अगर किसी स्टूडेंट का यहाँ पे जो एडमिशन हुआ है, जैसे मान लीजिए कि इसी स्टूडेंट का जो एडमिशन है वो यहाँ पे जो है सेकंड लैंग्वेज में हो जाता, सपोज कि इसका जापानीज में हो जाता, तो यहाँ पे क्या करना होगा इसको कि जो है इसको यहाँ पे पेमेंट इनका जो है वो करना होगा। देखिए आपको अगर आपको सेकंड चॉइस मिला है और इन केस अगर आपका फर्स्ट जो यहाँ पे ये सिलेक्ट किया था आपने उसमें अगर क्लियर होता है तो आपको मिलेगा कब। अभी मेरे पास एक स्टूडेंट का कॉल आया था, उसने बोला कि सर मैं केवल फीस पे कर दूं, मुझे दूसरी लैंग्वेज में कंसिडर कर लेंगे। भाई ऐसी गलती आप मत करना। यहाँ पे क्या सीन होता है, मैं पिछले पाँच साल से स्टूडेंट को गाइड कर रहा हूँ जो जेएनयू के लिए स्पेशली एडमिशन लेना चाहते हैं। सो, यहाँ पर क्या होगा कि आपको जो अगर सेकंड लैंग्वेज में भी हुआ या थर्ड में भी हुआ तो भी आपको क्या करना है, फीस यहाँ पर इनका पे करना है। पहले आपको फीस पे करना होगा, उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या होगा कि अगर आपका फर्स्ट थर्ड में हुआ है और इन केस अगर आप सेकंड की कट ऑफ क्लियर कर गए तो आपको यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं मिलता है कि आप उसको टिक करेंगे तो आपको अगले राउंड में मिल जाएगा बीएचयू या फिर अदर यूनिवर्सिटी की तरह। नहीं, यहाँ पे ये लोग अपने हिसाब से आपको कंसीडर करेंगे। अगर आप कट ऑफ क्लियर करेंगे तो अपग्रेड यहाँ पर हो जाता है, वो ऑटोमेटिक होता है, आपको नहीं करना होता है। तो आप क्या करेंगे, आपका किसी भी लैंग्वेज में सिलेक्शन हुआ हो, आपको करना क्या है अब, ठीक है, आपको सबसे पहले इनका जो फी पे है वो करना है। अब फी पे में लास्ट ईयर भी कई स्टूडेंट को ये प्रॉब्लम हुई थी, तो आप क्या कर सकते हैं, इसमें बार कोड का ऑप्शन आता है, उससे I think easily हो जाता है। सो आप ट्राई करना कि आप सही करें, अदरवाइज आपको दोबारा से करना पड़ सकता है। तो ये जो फी है ये आपको यहाँ पर पे करनी है, इसकी रिसिप्ट मिलेगा, एक ट्रांजेक्शन आईडी मिलेगी, तो सब कुछ आपको ध्यान में रखनी है, सब कुछ नोट कर लेना, ये जरूरत पड़ेगी आपको, बताऊंगा कहाँ पे। तो जब आप फी पे कर देंगे तो उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट जो है वो यहाँ पर अपलोड करने हैं। देखिए अभी आप फी नहीं पे करेंगे तो यहाँ पे जो है will be shortly available यहाँ अवेलेबल यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके बाद यहाँ पे ऑफर लेटर है, तो ऑफर लेटर को आप चेक कर लेना, जिसमें कि आपको सब कुछ दिया रहेगा कि जेएनयू कहाँ है, कैसे पहुँचना है, कौन सी बस पकड़ के पहुँचना है, सारा कुछ यहाँ पर इसमें दिया जाता है। इसके अलावा चेक लिस्ट है यहाँ पे, मतलब कौन कौन से डॉक्यूमेंट वगैरह वो सारे। एंड फिर जो है आपका प्री इनरोलमेंट का जो फॉर्म है वो एक्टिव होगा। ये सारे प्रोसेस जब आप कंप्लीट करेंगे तो प्री इनरोलमेंट का फॉर्म ओपन होगा, इसको आपको फिल करना है। फिल करने के बाद इसका प्रिंट आउट आपको लेना है। जब ऑफलाइन काउंसलिंग होगी, मतलब ऑफलाइन जब आप जाओगे तो ये सारी चीज़ें आपको लेके जानी है, ठीक है। एंड यहाँ पे जो है आपको रिपोर्टिंग का टाइमिंग वगैरह ये सब कुछ बाद में ओपन होगा, जब ये सारा एक एक धीरे धीरे ये सारे प्रोसेस कंप्लीट हो गए। पहले आप डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे, उसके बाद ये चेक करेंगे, फिर आपका प्री इनरोलमेंट आएगा, इसको फिल करोगे, फिर आपको एक डेट मिल जाएगी कि इस डेट को आपको इस टाइम पे जेएनयू में विजिट करना है। अपने सारे डॉक्यूमेंट जो कि आपने ऑनलाइन अपलोड करे हैं वो सारे के सारे ओरिजिनल आपको लेके जाने, फोटो कॉपी भी लेके जानी है, ओरिजिनल भी लेके जाना है, ठीक है। अब देखिए इधर आपको कुछ अंडरटेकिंग दिख रहे होंगे, ठीक है, एक्सटेंशन फॉर्म है, अंडरटेकिंग है, मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट है, और यहाँ पे जो है जो अंडरटेकिंग दिए गए हैं ये आपको एक्चुअली अगर कोई डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है, ठीक है, तो वो क्या होगा कि आपको यहाँ पे वो अंडरटेकिंग अपलोड कर देना है। मैं आपको एक और वीडियो में क्लियर कर दूंगा क्योंकि अभी आपको ये वीडियो देना ज़रूरी था। कौन-कौन से डॉक्यूमेंट का यहाँ पे लिस्ट मांग रहा है मैं ये चेक करके और आपको बता दूंगा, ठीक है, अगले वीडियो में। तो ये सारे आपको अपलोड करने होंगे, क्लियर। तो ये आप समझ गए, ये सारा आपका प्रोसेस रहेगा, तो ये आप कंप्लीट करेंगे। उसके बाद आपका जैसे मैंने ये बताया कि अगर आपका सेकंड लैंग्वेज में सिलेक्शन हुआ था, आपको फर्स्ट में चाहिए, तो जब सेकंड कट ऑफ लिस्ट आएगी अगर उसमें आपका अपग्रेड होगा तो ऑटोमेटिक आपको जो फर्स्ट वाली लैंग्वेज मिल जाएगी। तब आपको करना क्या होगा, कुछ नहीं करना है, बस सेंटर चेंज होगा, तो उस सेंटर में फिर आपको आपका जो प्री एनरोलमेंट फॉर्म है, सारी चीज़ें वहाँ आपकी जो है होने वाली है। तो वो खैर बाद में हो जाएगा, कोई इश्यू नहीं है, ठीक है। बस आपको यहाँ पे अगर आपका सिलेक्टेड लिखा हुआ आ रहा है मीन्स आपका सिलेक्शन हो गया, आपको ये सारा प्रोसेस कंप्लीट करना है, क्लियर। ओके, तो I hope कि यहाँ पे कोई डाउट नहीं रहा होगा। बाकी कोई भी डाउट हो तो आप मुझे जो है सीधे मैसेज करेंगे, नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको अवेलेबल। तो गाइज अब जो है हम लोग कट ऑफ के बारे में बात कर लेते हैं कि इस साल जो कट ऑफ है वो आपका यहाँ पे कितना गया है। देखिए कट ऑफ को आप लोग समझिए कि दो तरीके से आपको शो कर रहा होगा, एक जो है कोड वन और एक कोड टू लिखा हुआ है। तो कोड टू उनके लिए है जिनका गैप ईयर होता है, मतलब ट्वेल्थ करने के बाद वो गैप दे देते हैं, और कोड वन जो है उनके लिए होता है जिनका यहाँ पर आ, कोई गैप नहीं होता है, मतलब रेगुलर वाले स्टूडेंट होते हैं। तो ऊपर वाली जो कट ऑफ है वो आपको कम दिखेगी और नीचे वाली जो कट ऑफ है वो आपको ज़्यादा दिखेगी। कारण क्या है? कारण यही है, मैंने आपको बताया कि कट ऑफ जो यहाँ पे कोड टू है ना, उसको थोड़ी, I mean ये जो स्टूडेंट होते हैं इनको थोड़ा वैल्यू यहाँ पे कम मिलता है, और ये जो है क्योंकि ये रेगुलर वाले होते हैं इनको थोड़ा गैप इनका हो जाता है, इसलिए इनका थोड़ा कट ऑफ अलग आपको थोड़ा हाई यहाँ पर देखने को मिल सकता है। यहाँ पे इस बार जो लैंग्वेज को है इन्होंने शॉर्ट में यहाँ पे कर रखा है। जैसे अगर आप लोग जापानीज के लिए देखेंगे, आ, जैसे कोरियन है, ठीक है, या फिर जापानीज की बात करें तो यहाँ पे देखिए ये कट ऑफ है यूआर के लिए, मतलब जनरल के लिए है 84 है, और जापानीज में भी 84 तक यहाँ पे गया है। ये कितने रैंक तक लिया है वो है, ये एससी की है, एससी में 75 तक है, और यहाँ पे जो है ये चाइनीज़ में एटी, सॉरी, सिक्सटी सेवन पे भी एडमिशन हो गया, एसटी में 69, यहाँ पे 71, और यहाँ पे पीडब्ल्यूडी का कट ऑफ दिया हुआ है, यहाँ पे ओबीसी का कट ऑफ है। इस बार ज़्यादा कट ऑफ आपका मुझे लगता है कि गया नहीं है, पिछले साल के मुकाबले आपका कट ऑफ जो है वो यहाँ पर कमी जो है यहाँ पे गया है। अगर आप जर्मन का देखेंगे तो 88 यहाँ पर गया है, ये जनरल कैटेगरी के लिए है। वहीं अगर हम लोग बात करें एससी कैटेगरी के लिए तो यहाँ पे 71 पे जो है एडमिशन हो गया, एसटी में 63 पे एडमिशन हो गया है, पीडब्ल्यूडी में 48 पे हो गया है, ओबीसी में 79 पे हुआ है, ईडब्ल्यूएस में 87 पे यहाँ पे एडमिशन हो गया। ये जर्मन का आपका कट ऑफ है, ठीक है। स्पेनिश की अगर बात करें 86 पे यहाँ पे गया है, ओके, और यहाँ पे ओबीसी, सॉरी एससी के अंदर 70 पे गया है, एसटी में 71 गया है, पीडब्ल्यूडी में 34 पे हो गया है, ओबीसी में 81 पे है, ईडब्ल्यूएस में भी 81 पे है। तो ये आपका कट ऑफ का क्राइटेरिया है जो कि आप लोग इस पीडीएफ के थ्रू जान लेंगे। बाकी मैं ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे, सॉरी हमारे व्हाट्सअप ग्रुप में, I mean मेरा जो व्हाट्सअप नंबर है उस पर शेयर कर दूंगा आपको, ठीक है। आप मुझे मैसेज कर देना व्हाट्सअप पे, वहाँ पे आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। नंबर नोट कर लीजिए आप लोग, ठीक है, ये नंबर नोट कर लीजिए। ओके, बाकी मैंने ये डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है। आपका सिलेक्शन हो गया तो भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, अगर आपका नहीं हुआ है, कितना आपका रैंक है, क्योंकि एक्चुअली जो हमने रिजल्ट अभी देखा था यहाँ पे, ठीक है, जो रिजल्ट हमने अभी देखा था इसमें देखो रैंक है एक्चुअली, ठीक है, इस स्टूडेंट का रैंक है, इधर देखिए ये 30 नंबर रैंक है, यहाँ 25 है और यहाँ 11 नंबर रैंक है। तो अगर ये, ये चाइनीज को भी डालता तो भी इसका हो जाता, लेकिन इसने चाइनीज को थर्ड पे रखा और इसने फर्स्ट पे रखा ये स्पेनिश को, तो इसको स्पेनिश यहाँ पर मिल गई। तो ये रैंक एक्चुअली मैटर करेगी आपका सेकंड लिस्ट में होगा या नहीं होगा। तो आप मुझे भेज देना, मैं आपको चेक करके यहाँ पे बता दूंगा, ठीक है। अब बाकी ऐसे स्टूडेंट जिनका मतलब बहुत कम नंबर है, उम्मीद बिल्कुल भी नहीं होने की, तो वो लोग हमारी ऑनलाइन क्लास से जुड़ सकते हैं। 11 सितंबर से हमारे यहाँ पे ऑनलाइन क्लास जो है वो स्टार्ट हो रही है। मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया, काफ़ी बच्चों का यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है इस बार भी, जिन्होंने मुझे अभी मैसेज किया है, और हम लोग आपको अलग वीडियो के थ्रू भी बताएंगे। पूरा पोस्टर आपको हमारे व्हाट्सएप पे मिल जाएगा, हमारे टेलीग्राम पे मिल जाएगा, यूट्यूब की कम्युनिटी में आपको शेयर किया जाएगा, तो आपको और पता चल जाएगा। तो बिल्कुल आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप एक सीरियस स्टूडेंट है, इस बार आपका नहीं हुआ है, मेहनत नहीं कर पाई, तो इस बार आपको मेहनत अगर करना है और आप निकाल सकते हैं तो ज़रूर आप लोग ज्वाइन करिएगा। हमारा जो नया बैच है वो 11 सितंबर से स्टार्ट होगा। बाकी डिटेल के लिए आप लोग मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। सो इस वीडियो में गाइस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया।